आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ आपको एक एजर्शन, एक आपको रीज़न गिवन है। एजर्शन कह रहा है कि जो नेचुरल रबर है वो आपकी soft है, स्टिकी और उसकी लेस टेंसाइल स्ट्रेंथ है। रीज़न बोल रहा है कि जो नेचुरल रबर है वो एक पॉलीमर है two, two methyl buta one three diene monomer का। देखो अगर मैं नेचुरल रबर की बात करूँ, अगर मैं किसकी बात करूँ आपकी नेचुरल रबर की, तो जो नेचुरल रबर है वो मुझे किससे मिलता है, ठीक है। नेचुरल रबर जो है वो हमारा ऑब्टेन्ड होता है किससे, लेटेक्स से। किससे ऑब्टेन्ड होता है हमारा, लेटेक्स से, जो आपका क्या होता है एक वाइट मिल्की लिक्विड जो हमें रबर ट्री से मिलता है। ये क्या होता है हमारा एक white, white milky liquid, milky liquid, ठीक है, वाइट मिल्की लिक्विड जो हमारा किससे मिलता है, रबर ट्री से मिलता है, फ्रॉम रबर ट्री। और क्या होता है कि वो इस पर्टिकुलर रीज़न से आपका ये हमारा क्या होता है, रबर जो होती है वो आपकी क्या होती है, देखो soft होती है, स्टिकी भी होती है, ठीक है। और ये आपकी क्या है, एक थर्मोप्लास्टिक है। ये हमारा क्या होता है, थर्मोप्लास्टिक, और इसकी क्या होती है, लेस टेंसाइल स्ट्रेंथ भी होती है। इसकी क्या होती है, लेस टेंसाइल स्ट्रेंथ भी होती है, टेंसाइल स्ट्रेंथ। देखो नॉर्मली बेसिकली क्या है आपका कि जो आपका ये है नेचुरल रबर है, ये आपका एक तरीके का इलास्टोमर है। ये आपका क्या होता है, इलास्टोमर होता है। और इलास्टोमर जो होते हैं वो आपके क्या होते हैं, उनको आप स्ट्रेच भी कर सकते हो और जब आप उनको रिलीज करते हो तो अपने ओरिजिनल शेप में आ जाते हैं। तो उनकी क्या होती है, इसीलिए लेस टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, वो soft भी होते हैं आपके और स्टिकी भी होते हैं। तो ये हमारा करेक्ट है क्योंकि नेचुरल रबर एक इलास्टोमर है जिसकी ये सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, तो यानी एजर्शन करेक्ट है। अब ये बोल रहा है कि नेचुरल रबर जो है वो पॉलीमर है two methyl buta one three diene का। तो देखो यहाँ पे हमारा क्या होता है, इस तरीके से यहाँ पे आपका टू पे आपका मिथाइल, ठीक है, सी, ये आपका इस तरीके से double bond C H two, two methyl buta one three diene. तो ये इसका क्या होता है, मोनोमर होता है। ये स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है, क्योंकि जो आपका नेचुरल रबर है अगर आप उसका देखो पॉलीमर का स्ट्रक्चर तो वो कुछ इस तरीके से होता है। यहाँ पे सी एच थ्री, फिर डबल बॉन्ड सी एंड ये आपका सी एच टू, इस तरीके से। तो इसका मोनोमर यही बनेगा, तो यानी कि ये भी करेक्ट है। बट ये मोनोमर की वजह से उसकी ये सारी प्रॉपर्टीज़ तो नहीं है। बेसिकली ये प्रॉपर्टीज़ क्यों है, क्योंकि वो इलास्टोमर है, वो आपका क्या है, एक रबर है, इलास्टोमर है। तो ये इलास्टोमर की ये सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि उसकी लेस टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, soft होता है, स्टिकी होता है, ठीक है। तो यानी कि हमारा एजर्शन रीज़न दोनों करेक्ट है, पर ये इसका एक्सप्लेनेशन करेक्ट नहीं है, तो हमारा ऑप्शन टू करेक्ट होगा यहाँ पे, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।